हेलो स्टुडेंट्स अपना गुरकुल यूटूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है दियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 10 उडान बेच का चेप्टर नमबर 2 जो कि हमारा पोलिनोमियल है तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहला जो टोपिक हमारा है वो है degree of polynomials क्या होते हैं तो degree of polynomial को समझने से पहले हमें के example को देखते हैं उस example को समझते ही आप लोगों को degree of polynomial का बतलब समझ में आ जाएगा बहुत ही easy जी इसका मीनिंग होता है तो देखो जैसे यहां पर प्लिनोमिल गिवन है प्लिनोमिल की पहचान क्या होती है यह सारी चीजे में लेक्चर वन में पढ़ा दिया अगर आप लोगों ने अभी तक लेक्चर नमबर नहीं देखा है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले लेक्चर नमबर टू देख रहे होंगे तो देखिए यह प्लिनोमिल की पहचान यह होती है कि सभी वेडियेबल की जो पावर है वो होल नमबर होनी चाहिए यानि कि पावर वेडियेबल यहां पर एक्स है यहां पर एक्स है यहां पर कुछ भी नहीं है तो वेडियेबल की पावर टु है यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे X की पावर 0 मान सकते हैं उसके अभिएबल की पावर कितनी होगी जीरो होगी अब इन सब में इन तीनों टम्स के अंदर जो पावर से उनमें सबसे हाइस्ट वाली यह जो ग्रेटेस्ट पावर है वो कितनी है? 4 है. तो किसी भी LGBT expression में उसके सभी terms में से जो सबसे greatest power होती है. उस greatest power को ही क्या बोला जाता है? degree of polynomial बोला जाता है. I hope यह चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई होगी. तो इस LGBT expression की जो degree हो गई, वो कितनी होगी? 4 हो गई. I hope यह बहुत ही आसान चीज़ थी, आप लोगों के समझ में आ गई होगा है. यह भी मैंने लिख भी दिया है. The greatest power या फिर exponent of the terms of a polynomial is called the degree of the polynomial. इस पूरे polynomial की degree कैलाईगी. इन सभी terms के अंदर से जो highest वाली power होगी वोगी इसकी degree कैलाईगी. अब यहां पर जो दो तीन चोटी-चोटी note है उनको समझते हैं. जैसे कई बार क्या होता है? कोई constant term दिया हुआ है. इसको मैं आगे वापस से भी revise करूँगा. constant term है जैसे यहां पर 7 लिख दिया. अब constant term के साथ में तो multiple कोई 6 ही नहीं. तो यहां पर x की power 0 या फिर x की power y की power 0 ऐसा कुछ मान लो. क्योंकि इसकी value भी 1 होती है, इसकी value भी 1 होती है. किसी भी number की power 0 का मतलब है उसका answer कितना आएगा? 1 आएगा. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 7 x की power 0 या फिर 7 y की power 0. मतलब अगर यहां पर variable रहा भी होता, तो उसकी power कितनी होती? 0 होती. तो जो constant term होता है, उसकी जो degree होती है, उसकी degree हमेशा कितनी होती है? 0 होती है. यह हमेशा आप लोगों को याद रखना है. I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आगई होगी. आगे हम लोग types of polynomials पढ़ेंगे, उसमें भी इसको वापस से revise करेंगे. यह चीज हमारा है, degree of polynomial क्या होता है? इसके उपर हम बहुत सारे questions भी करने वाले हैं, लेकिन उस्ते पहले हम लोगे काम करते हैं, कि polynomials के क्या कर लेते हैं? Types को पढ़ लेते हैं, types पढ़ने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, degree को, degree के उपर कुछ questions करेंगे, और आज का lecture थोड़ा छोटा lecture होने वाला है, तो देखो, अगला हमारे topic है, types of polynomials को भी हमें तीन तरीके से categorize किया है, सबसे पहले हम देखेंगे कि variables के basis पे कितना होगा, अलग-अलग variable हो सकता है, किसी polynomial में एक ही variable हो, किसी में दो variable हो, किसी में तीन variable हो, यह चीज़ ध्यान अपना हमारे syllabus में जो भी polynomials है, उसके अंदर हम के वाल एक ही variable पढ़ने वाल है, फिर उसके बाद में हम पढ़ेंगे degree के basis पे, degree अभी हमने पढ़ा है, degree 0 हो सकती है, 1 हो हो सकती है, 2 हो सकती है, 3 हो सकती है, तो उसके हिसाब से उसका क्या नाम निकाला जाएगा, उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे, number of terms के basis पे, terms हम अलड़ी पढ़ चुके है, lecture 1 के अंदर, कि जो भी separated होते, plus minus से, किसी भी algebraic expression के जो parts, जो separated होते, plus minus से, उनको हम टम समोलते है तो एक ताम हो सकता है, 2 ताम हो सकता है, उसके basis पे क्या होगा, तो सबसे पहला जो topic है, हमारा category है, वह है, based on number of distinct variables, अब यह distinct variables क्या है, इसका मतलब भी समझ लो, distinct का मतलब होता है, अलग-अलग होने चाहिए, अब ऐसे जैसे यह नहीं होगा, जैसे यहाँ पर X कितना है, य अलग-अलग variables होने चाहिए, अलग-अलग variables होने चाहिए, I hope यह बात आप लोगों के समझ में आरी होगे, अब है, मैंने यह table की form में आसानी सा समझा दिया, जैसे यह number of distinct variable कितने है, उसके साब से उनका क्या नाम निकालेंगे, उसके साब से उनका example क्या होगा, वो समझते ह जैसे कि variable 1 हो सकता है, अगर variable ही नहीं है, तो मैंने बताया तो उसको क्या बोलते है, constant polynomial बोलते है, तो variable 1 होगा, तो उसको हम बोलते है, univariate, uni का मतलब होगा 1, variable 2 है, तो उसको हम बोलेंगे bivariate, bivariate का मतलब यहाँ पर क्या है, 2, variable अगर 3 है, तो उसको हम बोलेंगे trivariate, जैसे example दिखो X plus 11 यहाँ पर एक की variable गागा X plus Y plus 11 यहाँ पर क्या दिख रहे हूँगे X और Y दो variable दिख रहे हूँगे यहाँ पर X plus Y plus Z plus 11 यहाँ पर तीन variables दिख रहे हुँगे XY और Z तो तीन variable वाले कोları tri variate बोलेhovenगे दो variable वाले को bivariate बोलेंगे एक variable वाले को univariate बोलेंगे लेकिन हमारे सलेबस में class 10th के में कौन सा है के बल univariate हमारे को पढ़ना इसके अलावा अगर a polynomial in more than one अगर एक से ज्यादा variable है जैसे 2 वाला 3 वाला 4 वाला उसको bivariate, trivariate नहीं ना बोलके common नाम निकाल दिया हमने multivariate एक से ज्यादा variables है तो हम बोलेंगे multivariate 5 वाले को भी multivariate बोल सकते हैं 2 वाले को भी multivariate बोल सकते हैं इसका अलग से भी नाम होता है bivariate, I hope आप लोगों को एचीज समझ में आगे होगी कि आगे की 2 category हम लोग नेक्स लाइट पर देखते हैं तो इसको आप अच्छे से नोट कर लिजिए अब हम देखते हैं कि number of terms के basis पे किस तरीके से classify किया जाता है और number of degree के basis पे किस तरीके से polynomial उसको classify किया जाता है तो सबसे पहले है number of terms के basis पे कैसे करेंगे तो देखो हो सकता है कि किसी polynomial में एक term हो सकता है किसी polynomial में दो terms हो हो सकता है किसी polynomial में तीन terms हो कितने भी terms हो सकते तो एक term होने वाले जिस polynomial में एक term होगा उस polynomial को हम क्या बोलेंगे monomial ये चीज़ आप लोग कभी न कभी पहले छोटी क्लास में पढ़ चुके होंगे ऌовой में नोम्हील का मतलब मैं बता चुका हूं ठीक है नोम्हील का मतलब होता है वहर और नोम्हील का मतलब होता है स्थ judgment马 tomorrow उसको अपिन पलब होता है तो यम उद्ग नहीं ऑलो पॉत डब दिखरो प्लस 11 यह जो तो होने चाहिए ना यह terms कैसे होने चाहिए अलाइक अगर लाइक टाम्स है तो वो एड हो जाएंगे जैसे मैं यहाँ पर एक्जाम्पल लिखाऊ पहले इसको भी देख लो तीन टाम वाले को क्या बोलेंगे हम ट्राइनोमेल जैसे एक्सोखाऊ प्लस-घ्स-11 एक्सोखवाई एक्सोमाईनस-11 लिट्वो लाइक टाम्स है अब जैसे यह वाला 7 यह एक्वर में 2 टम से तो यह कौन सा है बाइनोमियल है ना कि ट्राइनोमियल है I hope यह समाज में आ गई होगी साथ में चोटा सा नोट हो नोट क्या है कभी भी अगर हमारी को प्रिनोमियल को लिखना है तो पोलिनॉमियल क्या वहरेंगे हम दिक्रीजिंग ओंडर में लिखेंगे जहसे हुध नियुकल पोई पॉलिनॉमियल वारे को लिखांगे मौर्मन हं बोर यह में होगा है तो अब यहां पर क्या है इसको यह दो हम लोग क्या करेंगे फिर बीच में से लिखा भाई यूअचे ठीण यूंपर तो इसको लिखने बैसे पी पफाइबंस सब्सक्राइब करें सबसु ligon पावर 3 आएगा फिर माइनस 2x स्कुर्वार आएगा फिर माइनस एक साइगा फिर यहां फिर आसा भी लिख सकते हो यहां पर यह लिखा एप दा पोडिनोमेल इन वन वेरियेबल वाला ही पढ़ रहे हैं मैं लास्ट लाइड पर बता भी चुका हूं कि हमारे सलेवस में वन बहल यह तो इच यूझे घर ऑर हाइएश डिडीट लुएष यह तो हाइएश डिगृ तुलोएष वह और फ्रॉम लोएश डिग्री तुले तो ज्यादा तर हम लोग हाइस से लेष कि लिखते हैंं लेकिन lowest highest भी लिखा जा सकते है या हम इसको लिख सकते है 1 minus x minus 2x square plus x cube plus x power 4 plus x power 5 तो यह तोनों तरीके क्या है किसी भी polynomial को लिखने के होते हैं I hope यह चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई होगी इसे के साथ हमारा number of terms के basis पर polynomial खतम हो गया इसके बाद आया था based on degree यह बहुत important है यहां से एक एक number में बहुत सारे question बनाए जा सकते हैं तो देखो degree के best पर क्या होगा यहां पर मैंने 5 type समझाए एक type का और होता है जिसको भी हम next slide पर देखेंगे नोट की form में समझेंगे उसको अगर जैसे कोई polynomial है जिसके degree 0 है अभी मैंने last slide पर नीचे यहां पर note भी समझाए था constant polynomial कोई भी होगा तो इसके यहां पर multiple में क्या माल लो x की power 0 माल लो तो x की power 0 का मतलब क्या होता है 1 होता है तो minus 7 multiply 1 करोगे तो minus 7 ही आएगा लेकिन यहां पर x की power कितनी है 0 है तो हम बोलेंगे कि जिसकी degree 0 होती है ऐसे polynomial को constant polynomial बोलते है अब यहां में यह भी ध्यान लगना है जो constant होगा ना जैसे minus 7 ए constant यह 0 नहीं होना चाहिए अब 0 होगा तो क्या होगा यह हमें next slide पर बताने बला हो ठीक है अगर किसी भी polynomial की degree 1 होती है तो उसको बोलते है linear polynomial यह आप लोग ने 7th 8th class में चेप्टर पढ़ाओगा linear equation in one variable और 9th में पढ़ाओगा linear equation in two variable तो वहाँ पे जो linear का मतलब था ना वहाँ पे इसका मतलब यह था कि वहाँ पे जो भी हम equations पढ़ते थे उसमें जो भी variables use करते थे x y कुछ भी जिसके अंदर उसकी highest degree कितनी होती थी 1 highest power कितनी होती थी 1 तो इसलिए उनको क्या बोला जाता था linear जैसे देखो यहां पे x की power कितनी है यहां पे x कुछ है नहीं है तो यहां पे power 0 जीरो और 1 में highest 1 होती है तो डिग्री कितनी हो गई वन डिग्री वाले को क्या बोला जाता है by quadratic polynomials बोलेंगे पाच डिग्री वाला वैसे तो जनरली हमारे को इतनी हायर डिग्री वाले पढ़ने नहीं है लेकि नाम पता होना चाहिए इसको बोला जाता है इतो है क्वेंटिक पोलिनोमियल ठीक है डिग्री 5 है तो इसको इसके बहुत इसके बताता हूं इसके बाद में अब हम कुछ नोट देखते हैं और एक नोट है चोटा सा उसके बाद में कुछ क्योस्टन्स होंगे उनको सोल करने के साथ है आज का लेक्टर खतम हो जाएगा तो देखो नोट क्या है जीरो और ग्राव और जिटाओफ उनकोल है जीरो प्लिनोरल क्या है उसको समझते हैं अपी मैनने लास्ट पर बताया कि ऐसके लेख़ा होना चैला ब्लाप तो जीरो भी वगल ऑ är तो पोलिनोमिल करें एंदेखो physically गुता है और फिश्च तेयुत्या आंड टीट दिकेants क्या होगा इसके माल्टीप्लाइप्लाई में x की पावर 2 मालБला तौबी 0 यह s2 कभी रहा ओगा तौभी 0 आगा y की पावर 100 रहा हो घंपलो मालँ तौ लेकिन एक्चौल में एक्षॉल में फिक्स तो बताई निसकते ना कुछ भी हो सकते है इसके मैल्टिप्लाइब में तो इसलिए जो कॉंस्टेंट अकर जीरो हो जाए तो ऐसे पोलिनोमेल को जीरो पोलिनोमेल की डिगरी क्या होती है नोट डिफाइड होती है यहां से एक नमबर में आज सकता है क्योंसा पोलिनोमेल जिसके डिगरी नोट डिफाइड होती है जीरो पोलिनोमेल यह जीरो पोलिनोमेल की डिगरी क्या होती है जीरो होती है बहुत इंपोर्टेंट चीज़े यह जहां रखना ठीक है उसे के साथ ह इन सबी चार पाज किशन चो दिएमें इनके हमें क्या पता करने डिगरी खाइंट करनी है तो डिगरी का बेसिक मतलब आपी मिने समझायता हाइस्ट पावर जितनी होगी वो डिगरी होगी यहाँ पे देखो इन सब में देखो यहाँ पे पावर कुछ नहीं जीरो है यहाँ 1 है यहां पर 2 है यहां पर 3 है तो इसकी degree कितनी होगी 3 हो जाएगी highest वाली power ही फिर यहां पर कुछ भी नहीं है power 0 है यहां पर 1 है यहां पर 3 है इसकी degree कितनी होगी 3 होगी यहां पर highest power 2 है यहां पर 1 है यहां पर 2 है तो highest overall कितनी है 2 है ठीक है इसके बाद में अगर बात करें हम यहां पे तो यहां पे देखो root 3 है तो 3 के root से हमें कोई मतलब नहीं x की power देखने है x की power 1 है यहां पे 0 है highest 1 है तो इसकी degree कितनी है 1 अब इसके बैसे पे तुम नाम भी लिख सकते हो इन दोनों का नाम क्या होगा cubic होगा क्यों कि highest power कितनी है 2 है इसका नाम क्या होगा quadratic होगा क्योंकि quadratic polynomial क्या होता था जिसके degree कितनी होती थी 2 होती थी यहां पे 1 है तो इसको क्या बोलेंगे linear polynomial बोलेंगे अब यहां तुम्हें solve करना पड़ेगा पहले इसका square करना पड़ेगा फिर इसका square करना पड़ेगा not defined होगी, बस एक एक नमबर में ऐसा क्यों पूछा जा सकते हैं, फिर इसको solve कर लेते हैं, तो पहले a plus b का holy square क्या होगा, a square plus b square, यानि 3 का square 9, plus 2ab, 2x multiply 3, यानि 6x हो जाएगा, फिर इस वाले को क्या करेंगे, यहाँ पे minus है, तो x square, plus a square plus b square, यानि 9, minus 6x हो जाएगा, फिर आगे minus bracket को solve करोगे, तो यहाँ पे 9 आया, यहाँ पे 6 हो गया, यह minus है, और यह plus है, तो यह minus का x square हो गया, यह minus है, यह plus है, तो minus का 9 हो जाएगा, और यह minus minus plus का 6x हो जाएगा, x square, x square, subject हो गया, 0 हो गया, 9, minus 9, 0 हो गया, 6x हो 6x कितना हो गया, 12x, अब 12x में x की power कितनी है 1 है तो यह इसकी degree कितनी होगी 1 होगी और इसका type क्या होगा linear होगा इसका type क्या है constant है और इसका type क्या है 0 polynomial है I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी इसको भी आप note कर लीजिए इसे के साथ आज का हमारा यह lecture खतम होता है वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए चेनल को subscribe कीजिए और अपने खुद के notes बनाईए hand return notes बनाईए ठीक है इसके साथ ही हमारा bell icon भी प्रेस कर दीजिए जिससे की आगे आने वाले सभी वीडियो के notification आपको मिलते रहें तब तक के लिए thank you